Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। और यहाँ babu का थोड़ा सा रिकॉर्ड कर रही हूँ दूध पीते हुए का, क्योंकि ये जो बॉटल मैंने लिया है न्यू, वो मैं दिखा रही हूँ। स्टील का बॉटल लिया है मैंने। आ, काश ये मैं बहुत पहले ले चुकी होती, बट कि क्या होता है ना कि बहुत चीज़ें आपको पता नहीं होता है या फिर आ, मतलब वही है, पता नहीं होता है अच्छे से। वैसे पता था मुझे कि स्टील का भी होता है, बट पता नहीं क्यों नहीं मन किया लेने का, और अब क्यों मन किया वो मैं बताती हूँ। पहले <laughs> क्यों नहीं मन किया वो नहीं पता, पर अब मेरा इसलिए मन कर रहा है क्योंकि देखो ये इतना दिन से तो मैं वो प्लास्टिक तो यूज कर ही रही हूँ, जो फ़िलिप्स का और मिमी का दो मैं बॉटल यूज़ कर रही थी। फ़िलिप्स का जल गया, उसके बाद मिमी का चल ही रहा था, और बहुत दिन तक babu अच्छे से दूध नहीं पी रहा था, कभी पी लिया कभी नहीं पी लिया, ऐसा था। बट अब जब दो साल का हो गया है तो बॉटल से दूध पी लेता है दो टाइम, सुबह शाम, कभी कभार तीन टाइम भी पी लेता है। तो मतलब उसके मन के ऊपर है, ऐसा नहीं कि वो पी ही लेगा तीनों टाइम या दोनों टाइम ऐसा करके। और हाँ, किस दिन कौन सा खाना खाया, जो खाना उसको पसंद आया खा लिया तो खाना से पेट भर गया तो फिर दूध नहीं पीता, ऐसा करके। तो मैं सोच रही थी ना, वैसे तो डॉक्टर मना ही करते हैं बॉटल, बहुत पहले से ही मना करते हैं बॉटल, और ख़ास करके जब खाना पीने खाने पीने वाला बच्चा हो जाता है तब तो और भी, क्योंकि खाने वाला बच्चा बैठ कर खाता है, बच्चा जब दूध पीता है तो लेट के पीता है, ये सब डॉक्टर बहुत चीज़ें मना करते हैं और उसका कुछ रीज़न होता ही होगा, लेकिन हम लोग अपने सहूलियत के हिसाब से मतलब कि कर लेते हैं। तो बस वही है, मेरा क्या था कि ये बॉटल ख़राब हो रहा था, बॉटल क्या उसका जो निपल था वो ख़राब हो रहा था, तो मैं सोच रही थी ना कि एक बॉटल ही मंगवा लेती हूँ और वो थोड़ा दिन चलेगा, babu को थोड़ा और दिन देती हूँ बॉटल अपने लिए। <laughs> और इतना कुछ ज़्यादा नुकसान मतलब गैस वैस का प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, और बस यही है, इसलिए मैंने ले लिया है। आप लोग बताना मैं गलत की हूँ या सही। वैसे आ, मैं बहुत सारे, वैसे तो लोग बोलते हैं कि अच्छा जो लोग कर रहा है अच्छा चीज़ सीखो, ख़राब चीज़ नहीं। मुझे नहीं पता अच्छा चीज़ ख़राब चीज़, लेकिन मैंने बहुत लोगों को देखा है यूट्यूब पे ही, बड़े बड़े यूट्यूबर को ही देखा है। मतलब ऐसा होता है ना, ब्लॉग देख रहे हैं और किसी को देखा, तो ऐसा मैंने देखा है जो babu से एक साल बड़ा है कम से कम, और वो अभी पी रहा है, पी रही है। तो मुझे लगा कि कहीं ना कहीं सहूलियत होता होगा, कहीं ना कहीं सही होता होगा, तभी तो पिलाते होंगे ना, नहीं तो वो लोग भी ऐसा थोड़ी ना अपने बच्चे के बारे में गलत सोचेंगे या कुछ भी। तो बस मैंने मंगवा लिया। सो, यहाँ पे कल से ही ब्लॉग कंटिन्यू था। हाँ, आप लोगों ने देखा ही होगा कितना सारा मैं काम कर रही थी <laughs> और सब कुछ रिकॉर्ड किए जा रही थी, जिसकी वजह से मैंने दो दो ब्लॉग शेयर किया दोनों चैनल पे। बट दो ब्लॉग शेयर करना ज़्यादा हेक्टिक हो जाता है, क्योंकि दो ब्लॉग मतलब आप समझ रहे हो ना, दो दो एडिटिंग करना। वैसे मेरा एक एडिट आधा से ज़्यादा एडिट हो चुका था, लेकिन फिर भी थंबनेल बनाओ ये वो बहुत कुछ होता है, तो दो थोड़ा ज़्यादा हार्ड पड़ रहा है। मैं सोच रही हूँ बस इस मंथ पूरे मई है ना, पूरे मई इस वाले पे कंटिन्यू काम कर रही हूँ Ruchi Deep Vlog पे। उसके बाद मैं सो, वैसे तो सोचा हुआ काम होता भी नहीं और सोचने वाला चीज़ बताना भी नहीं चाहिए क्योंकि वो और भी नहीं <laughs> होता है। लेकिन मैं सोच रही हूँ और बता भी रही हूँ कि इस मंथ तक उस पर काम करूँ करूँगी कंटिन्यू उसके बाद आ, हो सकता है तो मैं दोनों पे एक दिन बीच करके अल्टरनेट ब्लॉग डालूँगी। क्योंकि अभी तक मुझे इस चैनल का लालच था या फिर है, चाहे जो भी हो, उसके बाद इस चैनल का लालच नहीं रह जाएगा, न्यूट्रल हो जाएगा, जैसा मेरे लिए ये चैनल रहेगा वैसा ही वो भी चैनल रहेगा, सेम ही। तो इसलिए मैं अपने मन से ही, अपने मन के लिए बस डालूँगी ब्लॉग और दोनों पे ही डालूँगी। तो बस यही है। नीचे में मैं जो बेड डालती हूँ ना, जिस टाइम बेडशीट ये सब चेंज करती हूँ ना, मुझे बहुत ज़्यादा अजीब फील होता है। पता नहीं आप लोगों को मतलब क्या, कैसा लगता होगा मतलब मेरा देख करके। बट क्या होता है ना कि जब हम हम लोग अपने घर पे होते हैं, जहाँ हमारा अपना घर होता है या फिर थोड़ा अस्थाई होता है तो वहाँ पे हम लोग का थोड़ा अलग रहन सहन होता है। बट हमारा यहाँ का जो है ना, वो पूरा चीज़ नहीं हो पाया है, जो चीज़ें होनी चाहिए वो सब कुछ नहीं हो पाया है यहाँ पे। जैसे कि पलंग, काफ़ी दिनों से हम लोग सोच रहे हैं लेने का। आप लोग सोच रहे होंगे कि कौन सा इतना बड़ा चीज़ है जो इतना इशू बनाई हुई है पलंग का। और हाँ, बहुत बड़ा चीज़ नहीं है। तीन चार बार ट्राई किया है ऑनलाइन, नहीं आया, पता नहीं क्यों। इतने लोग कैसे मंगवा लेते हैं, मेरा नहीं आया। तो ऑफलाइन जा कर के देखने का मेरे हस्बैंड के पास टाइम ही नहीं है। कभी टाइम नहीं है, कभी याद नहीं रहता है, ऐसे करके काम चल जा रहा है। और मुझे तो याद रहता है भाई, मैं बहुत ज़्यादा मतलब मुझे नहीं अच्छा लगता है ये नीचे वाला बेड। ऐसा लगता है एकदम मैं गरीब हूँ, नीचे सो रही हूँ ऐसा करके। क्योंकि हमारे बिहार में जिसका भी घर होता है भाई, वो तो बेड तो रखते हैं कम से कम अच्छा खासा। तो यहाँ पे अच्छा नहीं लगता है। यहाँ पे बाहर में है तो चल रहा है, लेकिन बाहर में भी लोग अपना सुविधा, जो अपनी सुविधाएँ होती है वो सुविधा सुविधा का चीज़ सारे लोग रखते हैं। सो ब्लॉग कहाँ से कहाँ भाग गया। मेरे हस्बैंड मेरे लिए यम्मी सा नाश्ता लाए थे बाहर से, एक समोसा और एक ये क्या था मुझे नाम नहीं पता, बट खाने में बहुत ज़्यादा यम्मी था। अंदर में ड्राई फ्रूट ऐसा लग रहा था फ्राई करके रखा हुआ है, और फ्रूट भी मतलब एप्पल वगैरह भी था, और वो भी शायद ड्राई था, पता नहीं कैसा, लेकिन बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट था। मैंने दिखाया, कटलेट टाइप से था, पता नहीं क्या था। सो, अब हम लोग निकल गए हैं बाहर और सत्रह तारीख का ये ब्लॉग है। सत्रह तारीख को मीठी को येलो डे स्कूल में था, येलो ड्रेस पहन के आना था और मीठी के पास येलो ड्रेस नया नहीं था, जो भी था थोड़ा पुराना था, टी शर्ट वगैरह या फिर जो भी था, और था भी लहंगा, तो लहंगा कैसे पहन के जाती थोड़ा अजीब लगता। तो मैं सोच रही थी कि एक ले ही लेती हूँ येलो, और जब लेने गई तो आप लोगों को तो मैं बता ही चुकी हूँ, पानागढ़ एकदम गाँव की तरह है, मतलब इतना अच्छा चीज़ नहीं मिलता है। आप देख ही सकते हो यहाँ का ड्रेस येलो, और अगर कोई ऐसे कलर के लिए बोल रहे हो कि रेड में दिखा दो या येलो में दिखा दो, ग्रीन में दिखा दो, तब ज़्यादा कलेक्शन नहीं रहता है। अगर आप नॉर्मली बोलो कि टॉप दिखाओ तो बहुत सारे कलर में दिखा देंगे, बट बोलोगे कि कोई पर्टिकुलर एक कलर दिखाओ, येलो कलर में दिखाओ, तो ज़्यादा नहीं रहता है। और छोटे मोटे दुकान में तो और भी ज़्यादा नहीं रहता। देख सकते हैं ये टॉप स्कर्ट बेकार सा लग रहा था, और ये अभी जो दिखा रहे हैं टॉप स्कर्ट वो थोड़ा सही लग रहा था। दो तो ऑलरेडी देख चुके हैं आप लोग, एक फ्रॉक और एक गरारा सरारा जो भी बोलते हैं, तो वो तो बेकार सा ही लग रहा था। और गरारा सरारा थोड़ा हेवी ही हो जाता, लहंगा उससे अच्छा पहना दो अगर। तो फिर मैंने जो लिया वो आप लोगों को दे-, देखने को तो मिल ही गया होगा शायद, या फिर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद हम लोग यहाँ से निकल गए हैं। बाबू इतना ज़्यादा नटखट हो गया है कि हर जगह एकदम ऐसा लगता है कि फटाक से यहाँ निकल जाओ भाई जल्दी जल्दी ले करके। उसके बाद यहाँ पे मैं बना रही हूँ खाना, खाने में बना रही हूँ चावल दाल और सब्जी, आलू परवल की, सॉरी आलू गोभी की। आ, चावल दाल बनाने का नहीं दिखाती बट सब्जी बनाने का कभी-कभी दिखा देती हूँ। अब चावल दाल का क्या ही दिखाए। तो यहाँ पे मैं गोभी फ्राई करूँगी, साथ ही साथ प्याज कट करूँगी। और इधर कृष्णा भी परेशान कर रहा है क्योंकि थोड़ा सा लेट हो गया है। आ, मतलब कि वही आ, थोड़ा सा होता है ना, आठ बजे के बाद स्टार्ट ही करो और इधर उधर हो जाता है कभी-कभी। तो बस मैं सोच रही हूँ जल्दी जल्दी बना लूँ और फिर कृष्णा को सुला दूँ। बहुत लेट हो गया था इस दिन, अभी मुझे याद नहीं आ रहा है क्यों लेट हुआ था, बट लेट हो गया था, शायद ग्यारह बज रहा था ऐसे करके। और इस टाइम कृष्णा नहीं नहीं दस बज रहा था आई थिंक, हाँ, क्योंकि कृष्णा सो जाता है उसके बाद मीठी को स्कूल से लाने का टाइम होता है। और फिर उस टाइम मैं असमंजस में पड़ जाती हूँ कि कृष्णा को छोड़ के जाऊँ तो जाऊँ कैसे और ले के जाऊँ तो जाऊँ कैसे। सब लोग बोलते हैं, जैसे कि मेरी मम्मी जी लोग भी बोलती है या मेरे हस्बैंड भी बोलते हैं कि ले कर जाओ। अरे भाई सोया हुआ बच्चा है, देखने में छोटा लग रहा होगा लेकिन काफ़ी लंबा हो चुका है। आप लोगों का भी दो साल का जो बच्चा होगा वो थोड़ा लंबा हो गया है। अब सोया हुआ में उठाने में कैसा लगेगा बताओ। उठा कर अगर ले जाओ जगा करके तो वो रोएगा सोया हुआ में। और फ़ोन कर देते कि नीचे आ जाइए तो उस टाइम थोड़ा जल्दी जल्दी भी रहता है। और सोया हुआ ले जाएंगे तो ये भी अजीब लगेगा। तो मतलब छोड़ के जाने में थोड़ा डर तो लगता है, बट सोया हुआ ले जाने में भी थोड़ा अच्छा नहीं लगता है। तो बस वही है, इसलिए मैं बहुत सोच में पड़ जाती हूँ कि जाऊँ तो कैसे जाऊँ, क्योंकि एक दिन तो ऐसा हुआ था कि गई तो थी इसको छो-, सोया हुआ छोड़ करके, लेकिन आई तो जो ये तड़प रहा था एकदम ऐसे कूद रहा था, रो रहा था, कूद रहा था। मेरा बाथरूम का गेट खुला हुआ था, आई थिंक ये पूरे रूम में, किचन में और बाथरूम तक में देख लिया होगा कि मम्मा कहीं नहीं है। और एक तो वैसे भी वो उस टाइम सोकर उठता है ना तो थोड़ा रोता है कि मेरे पास कोई आए, थोड़ा देर इंतज़ार करता है, मतलब थोड़ा देर रोया होगा, उसके बाद नहीं गई तो ये उठ के आया और जग, हर जगह ढूंढा, तो मतलब कितना इसका रोना बढ़ गया। और इसका दोनों भाई बहन का एक चीज़ है, जब ये रोता है तो स्टार्ट जब करता है तो इसका अंत नहीं होता है, बढ़ते ही जाता है। मतलब ऐसा लगता है कि अब इससे रोया नहीं जा रहा है, थक गया, लेकिन फिर भी रोना नहीं बंद करता है। तो ये वाला हाल है। यहाँ पे देख सकते हैं कृष्णा मुझे कितना परेशान कर रहा है, लिटरली पूरा जो मेरा टी शर्ट है मेरा जो <laughs> लोअर है पूरा खींच रहा है, एकदम परेशान हो रहा है। और मैं सोच रही हूँ इस, इस स्टेज पे सब्ज़ी छोड़ के जाऊँगी तो ख़राब ही हो जाएगा। मतलब सुला सुलाने में थोड़ा टाइम लग जाता है, फिट कराओ फिर सुलाओ, दस पंद्रह मिनट बीस मिनट ऐसा टाइम लग जाता है। मैं सोच रही हूँ पानी थोड़ा डाल दूँ, थोड़ा ज़्यादा ही करके डाल दूँ और उसके बाद ढक करके जाऊँ, ताकि सब्ज़ी भी अच्छे से पक गया रहे और जले भी नहीं, इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा ही पानी डाल रही हूँ और तब जा रही हूँ। मतलब पाँच मिनट दस मिनट मैं ऐसे झेली हूँ, जैसे ये कर रहा है एकदम रो रहा है, कुही हो रहा है, कपड़ा खींच रहा है और मैं उसको समझा रही हूँ रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, ऐसा कर करके पाँच से दस मिनट ऐसा हुआ होगा। तब यहाँ मैं कूलर बंद कर रही हूँ। इससे पहले कूलर चल रहा होता है हॉल में, इससे दो फ़ायदा होता है, एक तो रूम हॉल ठंडा रहता है, दूसरा थोड़ा सा जो भी झांस वगैरह है वो निकलते रहता है बालकनी के गेट से, क्योंकि इसमें एग्जॉस्ट नहीं लगा हुआ है। तो बस ये करके मैं इसको सुलाने गई और फिर ये सो गया। फिर मैं आई तो देखो जला हुआ नहीं है। अब मैं इस स्टेज पे डाल दूँगी धनिया पत्ता। एक बहुत बड़ा न्यूज़ मैं आप लोगों को देने वाली हूँ। कंफर्म तो लगभग हो ही गया है, नाइन्टी परसेंट कन्फर्म हो गया है, बस टेन परसेंट है। जब स्टार्ट हो जाएगा वो चीज़ तो अपने ही पता चल जाएगा, आप लोग अपने आप ही पता चल जाएगा, तो पहले से क्या ही बताऊँ। तो यहाँ सब्जी बन चुका है आलू गोभी, बहुत दिनों बाद मैं आलू गोभी खा रही हूँ। आप लोगों को कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, अगर वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर सब्सक्राइब भी कर दीजिए। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।